Hi twelfhies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में मैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आप सभी से बात करूंगी। और अगर आपके मन में एक क्वेश्चन चल रहा है कि मैम अगर हमने पूरे साल पढ़ाई नहीं करी तो क्या अब हम पढ़ाई करके 90 प्लस मार्क्स ला सकते हैं या बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं, तो मैं कहूँगी यस। अगर आप एंड टाइम पर आके भी पढ़ाई करोगे और अच्छी तरीके से पढ़ाई करोगे, एक Strategy के साथ, प्लानिंग के साथ पढ़ाई करोगे तो उसका रिजल्ट अलग ही आएगा। सो गाइज काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने शुरू से पढ़ाई करी है, तो उन्हें भी ये जो समय है एंड टाइम जो आपके 20 दिन आपके हाथ में अभी है, इसको अगर आप अच्छी तरीके से यूटिलाइज कर लोगे तो आपके बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। और जिन्होंने बिल्कुल भी तैयारी नहीं कर रखी अभी तक या फिर करी थी भूल गए, उस कैटेगरी में आते हो, तो गाइज ये टाइम है 20 दिन, इसको आप अच्छी तरीके से प्लानिंग के साथ यूटिलाइज करो, आपके डैम श्योर बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। अब वो कैसे प्लान करना है वो मैं आपको बताती हूँ। लाइक Business Studies की अगर मैं बात करूँ, आप दिन में कितना घंटा बिजनेस को देते हो, यानी कि इसको पढ़ने में कितना घंटे देते हो। मैं एक एवरेज स्टूडेंट के हिसाब से अपने कोर्स को कंप्लीट करने के हिसाब से अगर बताऊं तो हमें मिनिमम 2 घंटे तो अपने इस सब्जेक्ट को देने चाहिए पर डे। और अगर आप आज से 2 घंटे इसे देना स्टार्ट करोगे और 15 दिन के अंदर आप देखना आपका कोर्स भी कंप्लीट होगा, आपकी केस स्टडीज़ भी कंप्लीट होगी। क्योंकि Business Studies सिर्फ लर्निंग पर बेस्ड नहीं है, अंडरस्टैंडिंग के साथ साथ लर्निंग चाहिए इसमें। आपने केस स्टडी अंडरस्टैंड कर ली बट याद नहीं आ रहा वो वर्ड क्या था, तो भी मार्क्स नहीं मिलेंगे, यानी कि लर्निंग नहीं थी। और आपको लर्न सब कुछ है बट अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो भी मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो अंडरस्टैंडिंग एंड लर्निंग दोनों हमें बिजनेस में चाहिए होता है। तो सबसे पहले आपको जो भी आप चैप्टर उठाओगे उसे बड़े ध्यान से समझना है, फिर याद भी रखना है चीज़ों को, यानी कि उसके पॉइंट्स आपको टिप्स पे याद होने चाहिए, जिसके लिए मैं स्पेसिफिकली शॉर्ट्स बना रही हूँ ताकि आपको शॉर्ट फॉर्म के थ्रू उसे याद करा सकूँ। तो सबसे पहले अगर मैं स्टाफिंग की बात करूँ गाइस, ये कितने दिन में कंप्लीट हम कर सकते हैं अगर एक दिन में हम 2 घंटे देते हैं, तो स्टाफिंग को हार्डली 2 दिन के अंदर कंप्लीट किया जा सकता है, यानी कि 4 घंटे के अंदर अगर आप एक दिन में पढ़ते हो तो 4 घंटे के अंदर आप स्टाफिंग कंप्लीट कर सकते हो। 2 दिन में यानी कि 2 घंटा एक दिन, 2 घंटा एक दिन, तो आप 2 दिन के अंदर स्टाफिंग अच्छी तरीके से कंप्लीट कर सकते हो। इसके बाद डायरेक्टिंग, डायरेक्टिंग भी स्टाफिंग जितना ही बड़ा चैप्टर है, इसमें भी 2 दिन लग जाते हैं आराम से, ठीक है। इसके साथ साथ अगर मैं कंट्रोलिंग की बात करूँ, ये तो आधे दिन का भी चैप्टर नहीं है, मेरी full one shot video controlling की सिर्फ 15 से 20 मिनट की है, तो आप समझ सकते हो कि कितना छोटा चैप्टर है ये। तो यानी कि इसको सिर्फ एक दिन के अंदर हम 2 घंटे में क्या आधे घंटे में निपटा लेते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें financial management chapter, again conceptual काफ़ी सारी चीज़ें इसमें, इसमें हम मान लेते हैं कि हमें 2 दिन लग जाता है। फाइनेंशियल मार्केट काफ़ी सारी चीज़ें कवर करता है 2 दिन, लेकिन अगर कंज्यूमर प्रोटेक्शन की बात करें तो कंट्रोलिंग की तरह इस चैप्टर में भी बहुत कम कंसेप्ट है, तो एक दिन के अंदर हो जाता है ये चैप्टर। तो अगर हम टोटल इसका टाइम नोट करें गाइस, तो 10 डेज़ के अंदर हम इसे कंप्लीट कर सकते हैं। यानी कि 10 दिन के अंदर हम अपनी बिजनेस स्टडी की कंसेप्चुअल नॉलेज पूरी अच्छी तरीके से ले सकते हैं, वो भी सिर्फ एक दिन में दो घंटा पढ़कर। मैं ये नहीं कह रही कि एक दिन में आठ से दस घंटे पढ़ाई करनी है, सिर्फ दो घंटे पढ़कर भी आप Business Studies को दस दिन में कंप्लीट कर सकते हो। प्लस पाँच दिन गाइस आप अपने लगाओ केस स्टडीज़ के, यानी कि रिवीजन जो हमने करनी है केस स्टडीज़ के साथ, क्योंकि आनी तो एग्जाम में केस स्टडीज़ है, राइट। सो उसके तो पंद्रह दिन के अंदर आप ये चैप्टर को इत, आप इस बुक को बहुत अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर सकते हो, इस सब्जेक्ट को बहुत अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर सकते हो। अभी मैं आपके सामने जो next video economics and accounts के लेके आऊँगी गाइस, तो अगर मैं तीनों सब्जेक्ट का भी टाइम नोट करूँ ना कि अगर आप बिजनेस में दो घंटा देते हो, Economics में दो घंटा देते हो और Accounts में मैक्सिमम तीन घंटा देते हो, तो तीन दो पाँच छः सात, सात घंटे आपके इन तीन सब्जेक्ट्स में जाते हैं और बाकी बचे पाँच, क्योंकि अब आपके पास ये टाइम है कि आपको बारह बारह घंटे पढ़ना पड़ेगा। बाकी पाँच घंटे आप अपने अदर सब्जेक्ट में भी यूटिलाइज कर सकते हो। सो, मतलब आप पूरी तैयारी कर सकते हो पंद्रह दिन के अंदर, चाहे वो Economics है चाहे Accounts है, और आपके मार्क्स काफ़ी अच्छे गाइस आएंगे। ये एंड टाइम की तैयारी पर डिपेंड करता है। सो, अपनी तैयारी जो है वो एक प्लानिंग के साथ, Strategy के साथ करिए ताकि आपके अच्छे मार्क्स आ सकें। और अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो आपको पता है इंस्टाग्राम पर आप मैसेज कर सकते हो, आईडी है Tabita Massey. Thank you.